नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल एंड केम छो। Welcome to our own platform, myself Saloni Singh, your chemistry NEET mentor. की हाल चाल बच्चा लोग, कैसे हैं आप सब? So welcome back to the प्रचंड सीरीज और ये है हमारा सेशन नंबर टू। तो जो भी बच्चे लगातार इस सेशन को फॉलो करना चाहते हैं, फटाफट से इस फैमिली का हिस्सा बन जाइए और सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को, क्योंकि आपको Monday to Friday 10 to 11 PM chemistry के सारे NEET 2024 के सेशंस मिलने वाले हैं। ऑल्सो जिन बच्चों को नोट्स और पीडीएफ्स नहीं मिल रही बेटा, नीचे डिस्क्रिप्शन में TELEGRAM की लिंक दी है, वहाँ जाकर TELEGRAM का हिस्सा बन जाएंगे तो सारे पीडीएफ नोट्स सब कुछ फ्री में एक्सेस कर सकते हो। ठीक है, अब चलिए बच्चों बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। कल हमने क्या पढ़ा था और हमें आज क्या पढ़ना है, बहुत ज़बरदस्त ज़ोरदार टॉपिक है। बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। इससे पहले कि हम शुरू करें, please write down your targets in your notebook. 720 on 720 हमें स्कोर करना है, हाईएस्ट टारगेट है। जैसे ही ऐसा लिखते हो आप, आपकी एनर्जी और फोकस डबल हो जाता है और आप पढ़ना शुरू करते हो और हर चीज़ को समझते हो। तो टारगेट लिखना ना भूलें। आइए शुरू करते हैं। तो let's have a quick recap. Previous session में we spoke about atom क्या होता है, उसके अंदर कितने सब एटॉमिक पार्टिकल होते हैं, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन, उनकी डिस्कवरी, उनके ऊपर चार्ज, बेसिक चीज़ें पढ़ी थी। थॉम्सन मॉडल देखा, रूदरफोर्ड का कंक्लूजन, ऑब्जर्वेशन, अल्फा पार्टिकल, सब चीज़ देखा हमने और कहाँ दिक्कत आई थी वो पढ़ा हमने अच्छे से। नेक्स्ट हमने बात की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम की। तो this was all about the previous session. और यहाँ से हमारे पास एक फॉर्मूला आया था, C is equals to wavelength into frequency. So frequency का जहाँ पे भी काम होगा हम C upon lambda भी लिख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम आज के सेशन में यूज़ करेंगे बेटा। जैसा कि आप सब जानते हैं कि अभी तक हमने यही सीखा है कि लाइट है ना, एक वेव के फॉर्म में ट्रैवल करती है, यानी हम ये जानते हैं कि लाइट का वेव नेचर होता है। बट बच्चों हमें ये नहीं पता कि जो लाइट होती है जब किसी सरफेस से स्ट्राइक करती है तो वो अपना पार्टिकल नेचर दिखाने लगती है। क्या दिखाने लगती है? Particle nature. और इसी पार्टिकल नेचर को डिटेल में किसने समझाया है? प्लैंक ने। तो हम अगला टॉपिक जो शुरू करने वाले हैं वो है प्लैंक्स क्वांटम थियोरी। क्यों हमें ये शुरू करना पड़ेगा? क्योंकि है ना, देखो जो वेव नेचर उसके बेसिस पर आप बहुत सारी प्रॉपर्टीज ऑलरेडी जानते हो जो एक्सप्लेन की जा सकती हैं, जैसे कि रिफ्लेक्शन है ना, रिफ्लेक्शन जानते हो आप, रिफ्रैक्शन समझते हो, आ, ये सारी प्रॉपर्टीज वेव नेचर से एक्सप्लेन की जाती है। पार्टिकल नेचर से जो प्रॉपर्टीज एक्सप्लेन की जाती है वो है आपका photoelectric effect, जो आपको इस चैप्टर में डिटेल में बहुत ही बढ़िया तरीके से पढ़ना है।
और दूसरा है black body radiation. Black body radiation, एक है specific heat capacity of a solid substance and चौथा है हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम। तो इससे पहले कि हम ये समझें कि ये किस तरीके से पार्टिकल की तरह बिहेव करता है, ज़रूरी है कि हम प्लैंक क्वांटम थियरी को पहले समझ लेते हैं। आइए बेटा थोड़ा सा प्रकाश डालते हैं प्लैंक्स क्वांटम थियरी के ऊपर। सो प्लैंक क्या कहते थे? प्लैंक ये कहते थे कि light travels, light travels in discontinuous form. ठीक है, लाइट कंटिन्यूअस नहीं होता है, डिसकंटिन्यूअस होता है। आपको ऐसा लगता है कि लाइट इस तरीके से वेव बनाकर कंटिन्यूअस फॉर्म में ट्रैवल करता है, but actually that statement is wrong. Light discontinuous form में ट्रैवल करता है। किस तरीके से ट्रैवल करता है? Light travels in the form of, in the form of small energy packets, small energy packets, और इन स्मॉल एनर्जी पैकेट्स को हम क्या कहते हैं? Quanta. So light travels in the form of small energy packets. These packets are known as, these packets are known as quanta. ठीक है, अब ये स्पेसिफिकली अगर आप लाइट के लिए रेफर कर रहे हो तो इस क्वांटा को हम क्या कहते हैं बच्चों? इस क्वांटा को हम कहते हैं फोटॉन। स्पेशली लाइट के केस के लिए हम इसे क्या कहते हैं? फोटॉन। अब इस पूरी बात को समझने की कोशिश करते हैं आसान भाषा में। चलिए ठीक है, यहाँ पे कोई टेररिस्ट बैठा है और यहाँ पे हमारी इंडियन आर्मी है, है ना। बहुत प्राउड फील करना होता है इंडियन आर्मी पे, जिस तरह का वो सेल्फलेस डिवोशन दिखाते हैं, हमारी कंट्री की रक्षा करते हैं। तो बेटा मान लो इंडियन आर्मी ने टेररिस्ट को मारने के लिए एक बुलेट फायर किया, बुलेट जाएगा टक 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 टेररिस्ट को लग जाएगा, बुलेट भी दिखेगा आपको, उसका पाथ भी दिखेगा, सब कुछ विजिबल होगा, ठीक है। लेकिन अगर मान लीजिए इंडियन आर्मी के पास है ए के फोर्टी सेवन गन, अब ये क्या करेंगी, 80 बुलेट्स को ये एक सेकंड में फायर करने वाले हैं, बहुत फास्ट है ना। अब ये 80 बुलेट अगर एक सेकंड में फायर होती है तो ये कैसी अपीयर होगी, जरा इमेजिन करते हैं। टक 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 टक। आइडियली अगर आप इसे थोड़ा दूर से देख रहे होंगे तो आपको तो ये एक वेव दिखाई देगी, बट एक्चुअली वहां पर क्या है, they it consist of many small energy packets in the form of bullets which are travelling at very high speed, and इसीलिए वो इस तरीके से अपीयर हो रही हैं कि वो एक वेव है। बट एक्चुअली हर एक बुलेट एक एनर्जी से एसोसिएटेड है और हर एक बुलेट एक एनर्जी पैकेट की तरह एक्ट कर रहा है।
और इस एनर्जी पैकेट को हम क्या कहते हैं बच्चों? क्वांटा। और अगर ये लाइट में है तो हम इसे क्या कहते हैं? फोटोन। समझ गए? समझ गए तो प्यार वाला बटन ज़रूर दबा देना, ठीक है। अब इतना समझ में आया कि चलो यार लाइट छोटे छोटे एनर्जी पैकेट्स बहुत सारे है ना डिसकंटिन्यूस फॉर्म में, एक ये रहा, एक ये रहा, एक ये रहा, बहुत सारे ऐसे साथ में ट्रैवल करते हैं तो उनकी शक्ल वेव जैसी दिखती है, बट आइडियली वो वेव नहीं होते, छोटे छोटे एनर्जी पैकेट्स हैं। Very nice. तो आप बोल रहे हो मैम इन्हें एनर्जी पैकेट्स, बट इनकी एनर्जी है कितनी? तो energy associated with each photon is found to be directly proportional to the frequency of light. यानी E is equals to, जब प्रोपोर्शनैलिटी हटाया तो मेरे पास h nu आया। अब यहाँ पर h क्या है? H है बेटा आपका प्लैंक्स कांस्टेंट। H क्या है बच्चों? It is your Planck's constant, जिसकी वैल्यू फिक्स है 6.625 into ten to power minus thirty four, correct. तो इन शॉर्ट मुझे ये समझ में आया कि मैं ये भी जानती हूँ कि C is equals to wavelength into frequency. अब in place in place of frequency I can write C upon lambda, और ये वैल्यू को मैं यहाँ पर प्लेस कर देती हूँ तो मेरे पास एनर्जी का एक और फॉर्मूला आ गया, E is equals to H C upon lambda, correct है ना। अब मैम हमें ये तो बता दो कि एनर्जी को हम किस यूनिट में मेजर करते हैं, तो एनर्जी की यूनिट्स कौन सी है? Units of energy, correct. तो बेटा एनर्जी को हम कैलोरी में मेजर करते हैं, जूल में मेजर करते हैं, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में मेजर करते हैं, ठीक है। तो वन calorie is equals to 4.2 joule होता है। जहां पर भी एनर्जी कन्वर्जन की जरूरत पड़े आप ये फॉर्मूला यूज कर सकते हैं। One electron volt is equals to, one electron volt भी एक यूनिट है जहां पर बेसिकली uh, एक इलेक्ट्रॉन के चार्ज को यूज किया जाता है, 1.6 point six into ten to power minus nineteen joule. तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में कन्वर्ट करना है या जूल को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट करना है तो आप ये रिलेशन आराम से यूज कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अब मान लीजिए कि मेरे पास ये सोर्स ऑफ लाइट है और इसमें एन नंबर ऑफ क्वांटाज हैं, ठीक है, यहाँ पर n number of quantas involve हैं, ठीक है, तो इसकी एनर्जी कितनी होगी? तो I can rewrite it as E is equals to N H C by lambda, where n is known as number of photons. N क्या देगा आपको? नंबर ऑफ फोटॉन्स की वैल्यू दे देगा। समझ गए बेटा? इतना क्लियर हो गया, एकदम एब्सोल्युटली क्लियर हो गया। अब दिक्कत पता है क्या है? देखो h की वैल्यू आपको पता है, उसके अलावा c की भी वैल्यू आपको पता है, c is three into ten to power eight metres per second. अब ज़रा इमेजिन करो किसी क्वेश्चन में अगर आपको एनर्जी निकालनी है तो energy is equals to H C upon lambda है। एच की वैल्यू रखोगे six point six into ten to power minus thirty four, C रखोगे three into ten to power eight, और फिर आप जो वेवलेंथ दिया होगा क्वेश्चन में वो रखोगे। तो आपको नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन पड़ जाएगा? तो आपको एक मस्त ट्रिक देती हूँ, यहाँ पर लिखते हैं ट्रिक को बेटा। तो जब भी आपको इस तरीके से की सिचुएशन से डील करना पड़े तो याद रखिए कि यूजुअली जो एनर्जी होती है वो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में दी गई होती है, और जो वेवलेंथ होता है वो या तो नैनोमीटर में होता है या एंगस्ट्रॉम में होता है। तो आप ये रिलेशन यूज़ कर सकते हैं, energy is equals to H C by lambda में एच सी की जगह हम एक कांस्टेंट वैल्यू लिख ले रहे हैं one two four double zero upon lambda. अगर आपका एनर्जी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है और वेवलेंथ आपका एंगस्ट्रॉम में है तो आप ये फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, आप ये फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी एनर्जी बेटा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है और वेवलेंथ आपका नैनोमीटर में है तो आप one two four zero upon lambda EV and wavelength is in nanometre, ये फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं। तो जिस क्वेश्चन में जिस तरीके से वैल्यू दे रखी है उस हिसाब से आप चीज़ों को यूज़ कर सकते हैं, काम ही ख़त्म। फिर आपको ये पूरा मल्टीप्लाई करके चीज़ों को सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब इसका एक एग्जाम्पल करते हैं। ठीक है, मान लीजिए कि मेरे पास एक वेव है जिसकी वेवलेंथ है वेवलेंथ है 400 नैनोमीटर, ठीक है, और मुझे उसका एनर्जी निकालना है। तो मैं क्या यूज़ करूँगी, एनर्जी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में निकालना है, तो E is equals to nanometre में है तो मैं ये फॉर्मूला यूज़ कर लेती हूँ one two four zero upon four hundred, that is wavelength. Direct solve हो जाएगा, जो भी आंसर होगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आ जाएगा, समझ रहे हो। तो ये एक तरीका है आपके क्वेश्चंस को ईज आउट करने का और बहुत इजीली फटाफट से सॉल्व करने का। ये सारी ट्रिक्स बड़ी बेनिफिशियल है, जब आप यूज़ करोगे, क्वेश्चन सॉल्व करोगे, तब आपको पता चलेगा अप्लाई करने में कितना मज़ा आता है और कितना ईजी हो जाता है कैलकुलेशन। चलिए, तो that was all about Planck's quantum theory. अब जो हम आगे बढ़ने जा रहे हैं वो हम बात करने वाले हैं photoelectric effect के बारे में। तो चलिए बच्चों हमारे नेक्स्ट टॉपिक पर आगे बढ़ते हैं and we are heading towards photoelectric effect. Amazing topic है, बड़ा मजा आने वाला है बच्चों। Let's talk about photoelectric effect.
अब पहले समझना पड़ेगा, एकदम सिंपल भाषा में समझते हैं मैम ये photoelectric effect होता क्या है, ठीक है। तो मान लीजिए कि यहाँ पर मेरे पास कोई एक मेटालिक प्लेट है, इस मेटालिक प्लेट पर अगर कोई सनलाइट या लाइट स्ट्राइक करती है तो वो इस मेटालिक प्लेट से इलेक्ट्रॉन को इजेक्ट करेगी, और जब ये इलेक्ट्रॉन निकलेगा तो इलेक्ट्रॉन निकलता है तो इलेक्ट्रॉन के अपोजिट डायरेक्शन में करंट जनरेट होता है। तो बेसिकली इस तरीके से when a light of suitable frequency, जब भी कोई लाइट किसी मेटल पे पड़ती है और वो इलेक्ट्रॉन इजेक्ट करता है और इस तरीके से जो करंट प्रोड्यूस होती है, इस इफेक्ट को हम कहते हैं photoelectric effect. अब इसको थोड़ा और डिटेल में समझते हैं। मैम आपने कहा कि मेटल सरफेस पे स्ट्राइक कर रहा है लाइट, तो ऐसे तो कितनी सारी मेटल सरफेस है हमारे आसपास ही, कितनी सारी है, है ना, ब्रिजेस हैं, then I have my bicycle, but ऐसा होते हुए तो मैंने कभी नहीं देखा कि सनलाइट पड़ रही है और मेरे बाइसिकल से इलेक्ट्रॉन निकल रहा है। ऐसा कभी आपने ऑब्जर्व किया? नहीं किया होगा, है ना बेटा। तो इसके लिए हमें स्पेशल मेटल की ज़रूरत होती है। उन स्पेशल मेटल को हम बोलते हैं फोटोसेंसिटिव मेटल्स। और ये फोटोसेंसिटिव मेटल्स कौन हो सकते हैं जो आपके पीरियोडिक टेबल में, उसमें से कौन हो सकते हैं? तो बेटा जिनका आयोनाइजेशन एनर्जी कम है, आयोनाइजेशन एनर्जी लो है, ऐसे मेटल्स को मैं फोटोसेंसिटिव मेटल्स की तरह यूज़ कर सकती हूँ। जैसे कि ली ना की रब से फरियाद है, ठीक है। तो यहाँ पर आप अच्छे से जानते हो कि ऊपर से नीचे जाते हो तो साइज़ बड़ी होती जाती है, साइज़ बड़ी होती जाती है तो इलेक्ट्रॉन को रिमूव करना आसान होता है। सबसे lowest energy, ionization energy decreases, सबसे लोएस्ट एनर्जी किसका होता है? सीशियम का। उसमें से इलेक्ट्रॉन निकालना सबसे आसान होगा, तो भाई इसको हम फोटोसेंसिटिव मेटल की तरह अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। अब पूरा अरेंजमेंट देखते हैं, ठीक है। तो एक मैंने डिस्चार्ज ट्यूब ले लिया इस तरीके से, या ग्लास ट्यूब ले लिया, ठीक है। इस ग्लास ट्यूब के दोनों साइड पे मेटालिक प्लेट्स लगा दी हैं, ठीक है, और मेटालिक प्लेट्स को मैंने कनेक्ट कर दिया है बैटरी से। अब ये आपका कैथोड है, एनोड, एनोड पॉजिटिव होता है, कैथोड नेगेटिव होता है। ये आपने बैटरी सोर्स से कनेक्ट कर दिया, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। ये पूरा अरेंजमेंट हो गया। अब हम क्या करेंगे बेटा, इमेजिन करो ये जो मेटालिक सरफेस है ना, इस मेटालिक सरफेस पर जो इलेक्ट्रॉन होगा वो चारों तरफ से किसी ना किसी से बॉन्डेड होगा ना, वो फ्री तो है नहीं, चारों तरफ से बॉन्डिंग में है, हर तरफ से घिरा हुआ है, उसको उस बॉन्ड को तोड़ के बाहर निकलना है, तो कुछ तो एनर्जी, मिनिमम एनर्जी रिक्वायरमेंट होगी। हर मेटल की मिनिमम एनर्जी रिक्वायरमेंट अलग अलग हो सकती है। मान लो मैंने सीशियम की प्लेट ली तो उसका एनर्जी रिक्वायरमेंट अलग होगा, मैंने सोडियम की प्लेट ली उसका एनर्जी रिक्वायरमेंट अलग होगा, लिथियम का अलग होगा। तो यहाँ पर जो भी मटेरियल आप यूज़ करते हो उसका एनर्जी रिक्वायरमेंट इलेक्ट्रॉन को निकालने का अलग अलग हो सकता है, ठीक है। जो भी लाइट यहाँ से यहाँ पर आकर स्ट्राइक करेगी इसे मैं इंसिडेंट लाइट बोल रही हूँ, ठीक है। चलो अब थोड़ा सा लॉजिकली समझते हैं। तो मान लो फाइव इलेक्ट्रॉन वोल्ट की लाइट आ रही है ऊपर से, ठीक है, और वो मेटल सरफेस को स्ट्राइक कर रही है। अब आप बोलोगे कि मैम ये जो लाइट आ रही है, लाइट तो फोटोन के फॉर्म में आ रही है, यानी एनर्जी पैकेट्स के फॉर्म में आ रही है। तो मान लीजिए यहाँ से एक फोटोन आ रहा है तो वो कितने इलेक्ट्रॉन निकालेगा? तो बेटा हमने एक आर्बिटरीली वैल्यू फिक्स कर दी है कि one photon leads to ejection of one electron. एक फोटोन एक इलेक्ट्रॉन को निकाल पा रहा है इस photoelectric effect की प्रोसेस में, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब मान लीजिए फाइव इलेक्ट्रॉन वोल्ट की लाइट स्ट्राइक हो रही है, ठीक है, यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन हो उसको अपने फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से आज़ाद होने के लिए थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट या 1.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की ज़रूरत है, ठीक है। 1.5, uh, let's let's make the calculation more easier and we would go ahead for two electron volt, correct. किसकी ज़रूरत है बच्चों? एक सेकेंड, हाँ मुझे टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट की ज़रूरत है, ठीक है। फाइव इलेक्ट्रॉन वोल्ट की लाइट स्ट्राइक कर रही है और मुझे इलेक्ट्रॉन को रिलीज करने के लिए दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट की ज़रूरत है, यानी बॉन्ड्स, यार मैं एक घर में बंद हूँ, ठीक है, मुझे उस घर से आज़ाद होना है, मम्मी को मनाना है, पापा को मनाना है, बर्थडे पार्टी में जाना है, सबसे सबको कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ एक्सप्लेनेशन देना पड़ेगा, तभी मैं बाहर निकल पाऊंगी, ठीक है। तो वही हाल इस बेचारे इलेक्ट्रॉन का है, इसको भी मेटल सरफेस से बाहर निकलना है, ठीक है। तो ये क्या करेगा, एक मिनिमम एनर्जी चाहिए ना सारे बॉन्ड्स को तोड़ने के लिए, ठीक है, तो दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट यूज कर रहा है। अच्छा, तो इसकी ये जो मिनिमम एनर्जी रिक्वायरमेंट है ये हो गई इसकी थ्रेशहोल्ड एनर्जी बेटा। ये क्या हो गई? Threshold energy. हर मेटालिक सरफेस की खुद की एक मिनिमम एनर्जी रिक्वायरमेंट होती है इलेक्ट्रॉन को इजेक्ट करने के लिए। तो यहाँ पर जो एनर्जी रिक्वायरमेंट मिनिमम है वो टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट की है, वो हो गई उसकी थ्रेशहोल्ड एनर्जी, थ्रेशहोल्ड एनर्जी, ठीक है। अब आप बोलोगे मैम स्ट्राइक तो पांच इलेक्ट्रॉन वोल्ट हुआ, दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट यूज हुए, बाकी कहाँ गया? तो बाकी बची हुई एनर्जी जैसे ही इलेक्ट्रॉन बाहर निकला, उसको कैथोड से एनोड की तरफ मूव करने के लिए क्या चाहिए? Kinetic energy. कहाँ से मिलेगी वो काइनेटिक एनर्जी? सो जो एनर्जी बची हुई है वो किस में कन्वर्ट हो गई? काइनेटिक एनर्जी में। और वो काइनेटिक एनर्जी उस इलेक्ट्रॉन को हेल्प कर रही है कि वो कैथोड से एनोड की तरफ मूव करे। इस तरीके के इलेक्ट्रॉन जो इस प्रोसेस में इजेक्ट होते हैं उन्हें कहा जाता है फोटो इलेक्ट्रॉन्स। और आपको अच्छे से पता है कि इलेक्ट्रॉन के अपोजिट डायरेक्शन में करंट जनरेट होती है, तो इस तरीके से जो करंट जनरेट होती है उसे बोलते हैं फोटो करंट, और इस फिनोमिना को बोलते हैं photoelectric effect. क्या बोलते हैं? Photoelectric effect. अच्छा, तो यार मैं आ जाती हूँ एक जनरलाइज्ड इक्वेशन पर, और इक्वेशन पर जाने से पहले एक और बात समझने की कोशिश करते हैं कि भाई ये जो मेटालिक सरफेस है इस पे जब लाइट इंसिडेंट करती है और यहाँ से जब इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होता है तो यहाँ ये जो एनर्जी है इंसिडेंट एनर्जी है। मिनिमम एनर्जी जो मेटालिक सरफेस के को रिक्वायर्ड है उस इलेक्ट्रॉन को इजेक्ट करने के लिए उसे हम थ्रेशोल्ड बोलते हैं। और इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होने के बाद इलेक्ट्रॉन को कैथोड से एनोड तक मूव होने के लिए काइनेटिक एनर्जी चाहिए। तो मुझे यहाँ पर एक फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन मिल गई है। क्या मिल गई है? Photo electric equation. क्या कहती है ये फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन? आइए देखते हैं बच्चों। तो मेरी फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन ये कहती है कि ई अमाउंट ऑफ एनर्जी अगर मैंने सप्लाई किया तो वो कुछ अमाउंट में थ्रेशोल्ड एनर्जी यानी इलेक्ट्रॉन को ओवरकम करने में कन्वर्ट हो जाएगी और बाकी बची हुई काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी। इस एनर्जी को मैं लिख सकती हूँ एच न्यू। ये जो फाई है जिसे मैंने बोला थ्रेशोल्ड एनर्जी, जिसे मैंने बोला थ्रेशोल्ड एनर्जी, इसे और क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है वर्क फंक्शन। इसे क्या कहा जाता है? Work function. और इस थ्रेशोल्ड एनर्जी से जो फ्रीक्वेंसी एसोसिएटेड होती है इसे हम बोलते हैं थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। क्या बोलते हैं बच्चों? Threshold frequency. Threshold frequency क्या है? ये हो गई आपकी थ्रेशोल्ड एनर्जी यानी कि वर्क फंक्शन, ये हो गई threshold frequency. Threshold frequency is defined as the minimum frequency of light required To remove the electron from metallic surface, to remove the electron from metallic surface. Metallic surface से इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए जो मिनिमम फ्रीक्वेंसी की लाइट की ज़रूरत होती है उस फ्रीक्वेंसी को हम थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। तो फाई की जगह मैं लिख सकती हूँ H nu naught plus kinetic energy. समझ गए, है ना? तो ये हो गया आपका फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन। अब इस फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन को थोड़ा मॉडिफाइड वे में भी लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पर phi is equals to h nu naught लिख रहे हैं, वैसे ही बच्चों phi is equals to h c upon lambda naught भी होगा। ठीक है, अब यहाँ पर लैम्डा नॉट क्या हो जाएगा? थ्रेशोल्ड वेवलेंथ हो जाएगा। थ्रेशोल्ड वेवलेंथ यानी कि आ, ये मिनिमम फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइट है। तो यहाँ पर लिखेंगे मैक्सिमम, क्योंकि फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ बेटा इनवर्स रिलेशन दिखाते हैं इसलिए तो यहाँ पर लिखेंगे maximum wavelength of light required to remove the electron, required to remove the electron from metallic surface, correct. Metallic surface से निकालने के लिए कितनी मिनिमम वेवलेंथ की लाइट की आवश्यकता है। अब अगर मैं इस बेसिस पर जाऊं तो मैं इस फॉर्मूले को थोड़ा और मॉडिफाई कर सकती हूँ। H C by lambda is equals to H C by lambda naught plus kinetic energy. तो नीट के एग्जाम में एक बार थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से ना क्वेश्चन पूछ के थ्रेशोल्ड वेवलेंथ रिलेटेड क्वेश्चन पूछा था, और अगर आपको इसको रीअरेंज करना आ गया तो आपकी लॉटरी लग जानी है। तो kinetic energy is equals to H C by lambda minus H C by lambda naught. और फिर आपने इस फॉर्मूले को फाइनली इस तरीके से फ्रेम कर लिया कि भैया kinetic energy is equals to H C one by lambda minus one by lambda naught. खत्म, ये हो गया आपका formula. Important formula to remember in terms of wavelength. In terms of frequency, kinetic energy will be equals to H C nu minus nu naught, correct. ये हो गए हमारे important formulas regarding photoelectric effect. ठीक है, बहुत ही बढ़िया। अब थोड़ी और अच्छी अच्छी बातें इसमें समझते हैं बेटा। ये जो मेटालिक सरफेस है, ठीक है, अगर मान लीजिए कि यहाँ पे 10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की लाइट फॉल कर रही है और इसकी मिनिमम रिक्वायरमेंट है 2 ईवी की, ठीक है, 2 ईवी की रिक्वायरमेंट है और 10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की लाइट फॉल कर रही है, तो मुझे बताइए कि कितना बचा हुआ काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हुआ। तो 10 माइनस 2 बचा हुआ 8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट होगा। ठीक है, अब ये इसकी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी है। ज़रूरी नहीं है कि हर बार जब 10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की लाइट स्ट्राइक करेगी तो जो इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होगा वो 8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की ही काइनेटिक एनर्जी होल्ड करता होगा। या तो 8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट हो सकता है या तो उससे कम हो सकता है। क्यों यार बच्चों, इमेजिन करो, जो इलेक्ट्रॉन सरफेस पे है वो तो इज्जत से बाहर निकल जाएगा, तो जितनी बची हुई एनर्जी है वो उसकी काइनेटिक एनर्जी होगी। लेकिन जो इलेक्ट्रॉन अंदर कहीं फंसा हुआ है वो इस एनर्जी को यूटिलाइज करेगा, अंदर के फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को ब्रेक करेगा, यहाँ से यहाँ तक आएगा, तो उसमें उसका कुछ एनर्जी लॉस हो सकता है। यानी हर बार जो इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हो रहा है उसकी काइनेटिक एनर्जी सेम होगी ऐसा ज़रूरी नहीं है। वो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी है जो हमने यहाँ पर मेंशन की है। हर बार काइनेटिक एनर्जी उतनी ही होगी ऐसा ज़रूरी नहीं है। So please write down this point. All electron getting ejected from getting ejected do not possess do not possess same kinetic energy. उनका सेम काइनेटिक एनर्जी बिल्कुल नहीं हो सकता है। The kinetic energy may vary. Okay, अच्छा, फिर से एक केस इमेजिन करते हैं। तो बेटा ये मेटालिक सरफेस है और यहाँ पे लाइट स्ट्राइक कर रही है 10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की, मिनिमम रिक्वायरमेंट है 2 ईवी की, तो जो इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हुआ उसकी काइनेटिक एनर्जी होगी 8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की, ठीक है। ओके, मान लीजिए कि अब जो नई लाइट स्ट्राइक हुई वो 8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की है बेटा, ठीक है, 8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की है। तो अब जो इलेक्ट्रॉन इजेक्टेड होगा उसके पास काइनेटिक एनर्जी के लिए कितना बचा, 8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी फॉल कर रही है, दो सब्ट्रैक्ट करोगे तो उसकी काइनेटिक एनर्जी 6 ईवी की होगी। तो यानी कि मुझे ये समझ आ रहा है कि ये जो काइनेटिक एनर्जी है इसकी वैल्यू चेंज हो रही है अगर मैं इंसिडेंट लाइट की एनर्जी यानी इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी को चेंज कर रही हूं। अगर ऊपर 8 ईवी है बेटा तो एनर्जी सिक्स, काइनेटिक एनर्जी 6 ईवी हो रही है। अगर ऊपर 10 ईवी सप्लाई किया तो ये 8 ईवी हो रहा है। अगर मैंने ऊपर से मान लीजिए सप्लाई किया 12 इलेक्ट्रॉन वोल्ट तो यहाँ पर कितना होगा काइनेटिक एनर्जी, 10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। यानी मुझे मोटा मोटा ये समझ आ रहा है कि kinetic energy is directly proportional to the energy of incident light.
और एनर्जी में भी वो किस पे डिपेंड कर रहा है, एनर्जी में भी किस पे डिपेंड कर रहा है? तो आपको पता है energy is directly proportional to, energy is directly proportional to frequency, यानी इंसिडेंट फ्रीक्वेंसी पे काइनेटिक एनर्जी डिपेंड कर रहा है। इंसिडेंट फ्रीक्वेंसी जितना ज्यादा होगा, इंसिडेंट फ्रीक्वेंसी इंसिडेंट लाइट का जितना ज्यादा होगा, काइनेटिक एनर्जी उतना ही हाई होगा। बारह है तो ये दस हो गया, दस है तो आठ हो गया, आठ है तो छः हो गया। यानी काइनेटिक एनर्जी इलेक्ट्रॉन की इस चीज़ पे डिपेंड कर रही है कि इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी कितनी है। वो यहाँ थ्रेशोल्ड एनर्जी की फ्रीक्वेंसी, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी पे बिल्कुल भी डिपेंड नहीं कर रहा है, वो इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड कर रहा है। समझ रहे हो? जैसे जैसे उसको चेंज कर रहे हो इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी के साथ साथ काइनेटिक एनर्जी भी बदलता जा रहा है। यानी कि kinetic energy, please write down the point, kinetic energy of light, sorry, kinetic energy of electron, kinetic energy of electron is directly proportional to frequency of incident light. Okay, अब इसका ग्राफ बनाते हैं, है ना। तो हमारे पास जो photoelectric effect का फॉर्मूला था वो क्या था बेटा? वो ये था कि आप लिखते थे H nu is equals to H nu naught plus kinetic energy, correct. तो हम इस ग्राफ को प्लॉट कर लेते हैं फटाफट से। तो अगर आप ध्यान से देखेंगे तो kinetic energy is equals to H nu minus H nu naught मिलेगा। अब आप ग्राफ बनाना चाहते हैं तो इसको वाई एक्सिस पे ले लीजिए, y is equals to m x minus c है, ठीक है। ग्राफ प्लॉट करते हैं। वाई एक्सिस पे क्या ले रहे हो आप? काइनेटिक एनर्जी, ये लीजिए आपका ग्राफ, ठीक है। तो ये आपने काइनेटिक एनर्जी ले ली बेटा। एक्स एक्सिस पे आप क्या ले रहे हैं? फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइट ले रहे हैं। तो काइनेटिक एनर्जी वर्सेस फ्रीक्वेंसी का ग्राफ देना है आपको। एम क्या है आपका? स्लोप, ठीक है, एम आपका स्लोप है। और ये एच न्यू नॉट क्या है आपका? इंटरसेप्ट है। तो यार इंटरसेप्ट तो नेगेटिव दिखाई दे रहा है, इंटरसेप्ट आपका नेगेटिव दिखाई दे रहा है, तो नेगेटिव दिखाने के लिए मुझे ग्राफ को नीचे से शुरू करना पड़ेगा। इंटरसेप्ट नेगेटिव है but y is equals to m x plus c, slope आपका पॉजिटिव आ रहा है, तो इस तरीके से आपका ग्राफ जाएगा और जो आपका स्लोप होगा that will be equals to h. तो ये हो गया आपका काइनेटिक एनर्जी वर्सेस फ्रीक्वेंसी का ग्राफ। अच्छे से विजुअलाइज कर लीजिए बच्चों, आपका दिमाग इसके अंदर परफेक्ट चलना चाहिए। बहुत ही बढ़िया।
ठीक है। Okay so my dear students, अगला मुद्दा इसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट आता है कि कौन-कौन से केसेस में इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होगा और कब इलेक्ट्रॉन इजेक्ट नहीं होगा। यानी कि अगेन ये मेटालिक सरफेस है, ठीक है, और इसमें मैं केस वन लिखवा रही हूँ आपको पहले। ये मेटालिक सरफेस है बेटा, इस पे ये light of suitable frequency fall कर रही है और ये आपका ई इंसिडेंट है और यहाँ पर आपकी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी है। अगर मान लीजिए incident energy is greater than threshold energy, तब तो इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होगा, ठीक है, और इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होगा तो photoelectric effect will take place, photoelectric effect होगा, करेक्ट, कोई दिक्कत नहीं है। पर अगर मान लीजिए मैं केस टू की बात करती हूँ और इसमें हमने क्या किया, अगेन एक मेटालिक सरफेस लिया इस तरीके से और इस पे light of a suitable frequency is striking, but this time इस बार क्या हो रहा है, जो लाइट की फ्रीक्वेंसी है बेटा, ये लिख लीजिए, ये जो इंसिडेंट एनर्जी है, मान लीजिए it is less than your threshold energy और इक्वल टू थ्रेशोल्ड एनर्जी, उस सिचुएशन में क्या होगा, क्या photoelectric effect होगा? जरा इमेजिन करो यार, ठीक है। चलो यहाँ पर एट इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी स्ट्राइक कर रही है और मेटल को भी एट इलेक्ट्रॉन वोल्ट ही एनर्जी चाहिए, तो भाई ऐसी सिचुएशन में क्या होगा, चलो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से तो ओवरकम हुआ, इलेक्ट्रॉन बाहर निकल गया, बट इलेक्ट्रॉन के पास काइनेटिक एनर्जी नहीं है कि वो कैथोड से एनोड तक ट्रैवल कर सके। लेकिन कैथोड से एनोड की प्लेट तक ट्रैवल करने के लिए नीचे हमने बैटरी भी तो लगा रखी है बच्चों, नीचे क्या लगा रखी है, बैटरी भी तो लगा रखी है। तो एक बार इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हो गया ना, फिर ये बैटरी उसको पुश कर देगी कैथोड से एनोड की तरफ। तो अगर आपकी इंसिडेंट एनर्जी और थ्रेशोल्ड एनर्जी इक्विवेलेंट है तो नीचे जो अप्लाइड वोल्टेज है वो इस चार्ज को कैथोड से एनोड की तरफ मूव कर देगा, उसकी टेंशन आप मत लीजिए। यानी कि अगर इंसिडेंट एनर्जी इक्वल है या फिर इंसिडेंट एनर्जी लेस है थ्रेशोल्ड एनर्जी से, so in that situation in that situation rather than writing like that, हमने सेकंड केस अज्यूम किया है, तो पहले सेकंड केस के लिए लिख लीजिए। अगर दोनों इक्वल है तो इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हुआ and moved by battery, moved by battery, और बैटरी अगर उसे मूव करेगी तो अगेन photoelectric effect होगा, यहाँ पर भी photoelectric effect होगा। केस थर्ड, केस थर्ड कौन सा हो जाएगा बच्चों, कि अगर आपका incident energy is smaller than threshold frequency, अगर भैया ये जो फॉल कर रहा है, मान लो इसको एट ईवी की रिक्वायरमेंट है और जो फॉल हो रहा है वो सिक्स ईवी है, सिक्स ईवी है, तो क्या वो इलेक्ट्रॉन को निकाल पाएगा? तो इस केस में there will be no photoelectric effect, no photoelectric effect will take place. तो ये तीन केसेस हो गए बेटा, किस किस केसेस में photoelectric effect होगा, किस केस में नहीं होगा, ये आपको ध्यान रखना है। That's it, correct. अब ये तो मजे की बात हो गई। यहाँ से एक और फॉर्मेट का क्वेश्चन चढ़ता है और वो ये है कि कई बार क्या होता है कि एक और केस बताती हूँ आप लोगों को कि अगर मान लीजिए ऐसा केस है बेटा, थोड़ा और अच्छे से लिखिएगा यहाँ पर, यहाँ से लिखना शुरू करते हैं। ये आपका मेटालिक सरफेस है, ठीक है, यहाँ पर आप इंसिडेंट लाइट की एनर्जी बढ़ाते जा रहे हैं। वैसे मेरे को यहाँ पर एक और चीज़ जो मैंने आपको सिखानी थी वो था इंटेंसिटी ऑफ लाइट। हाँ जी बेटा, please write down intensity of light, intensity of light. अब ये क्या चीज़ है बेटा, इंटेंसिटी क्या होती है? तो इंटेंसिटी इज बेसिकली अगर is energy, energy associated per unit area, per unit area, per unit time. यानी एक यूनिट टाइम के अंदर कितनी एनर्जी एक यूनिट एरिया में एमिट होती है, that is known as intensity. यानी मोटा मोटा केमिस्ट्री में आपको यही समझना है कि I is equals to E upon A into T। अब यहाँ पर हम एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन तो कांस्टेंट ही रखने वाले हैं, यानी मेटालिक प्लेट की साइज तो आपकी चेंज होने वाली नहीं है, ठीक है। तो एरिया कांस्टेंट है, यानी एक गिवन इंटरवल ऑफ टाइम में कितने फोटॉन्स, E क्या हो गया, E is equals to N H nu upon T। अब H भी एक कांस्टेंट है, यानी इंटेंसिटी बेसिकली किस पे डिपेंड करेगी, नंबर ऑफ फोटॉन्स पे। यानी अगर नंबर ऑफ फोटॉन्स ज्यादा स्ट्राइक करेंगे तो ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स इजेक्ट करेंगे। बात समझ में आ रही है? More the number of photons will strike on the metal surface, more electron will be ejected. ज्यादा इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होंगे, ज्यादा फोटोन स्ट्राइक कराओगे तो ज्यादा इलेक्ट्रॉन इजेक्ट करेंगे, क्योंकि हमें पता है एक फोटोन एक इलेक्ट्रॉन को हैंडल करता है। अब ज्यादा फोटोन कब रिलीज होंगे बेटा? जब इंटेंसिटी बढ़ाई जाएगी, जब इंटेंसिटी बढ़ाई जाएगी। तो अब हम बात करने वाले हैं एक नई टर्मिनोलॉजी की जो मैं आपको बार बार कह रही हूँ, and that is your stopping potential. तो कभी कभी आ जाता है बच्चों stopping potential related question. Stopping potential को अच्छे से समझ लेते हैं कि ये एग्जैक्टली होता क्या है। इसे डिनोट करते हैं we not से।
तो बच्चों होता क्या है एग्जैक्टली, आपको पता है कि यार ये देखो ध्यान से, जब भी भी एक मेटल प्लेट पे light of suitable frequency strike होती है, इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होता है और वो कैथोड से एनोड की तरफ मूव करता है। बट लगातार अगर आप नंबर ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन्स को बढ़ाते जाओगे, नंबर ऑफ फोटॉन्स को बढ़ाते जाओगे तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स भी बढ़ेंगे, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बढ़ेंगे तो करंट भी बढ़ेगा। और अगर मान लीजिए आप चाह रहे हैं कि यार मुझे करंट कंट्रोल करना, मैं नहीं चाहता कि पांच इलेक्ट्रॉन यहाँ से मूव करे तो ज़्यादा करंट प्रोड्यूस हो, यानी बेसिकली मुझे करंट को कंट्रोल करना है। मैंने यहाँ से क्या बढ़ाई बच्चों, इंटेंसिटी ऑफ लाइट, लाइट की इंटेंसिटी बढ़ाई तो number of photo electrons ejected वो भी बढ़ गए। अब number of photo electrons ejected बढ़ गए तो करंट ज़्यादा प्रोड्यूस होने लगा, बट मुझे करंट को कंट्रोल करना है। करंट को मैं कैसे कंट्रोल करूंगी? By controlling by controlling electrons, है ना। अब इलेक्ट्रॉन को कैसे कंट्रोल करूंगी? तो इलेक्ट्रॉन को कैसे कंट्रोल करते हैं बेटा, इलेक्ट्रॉन को कैथोड से एनोड तक पहुंचने नहीं देना है। ये आप कैसे कर सकते हो? मान लो यहाँ इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हुआ, मुझे किसी तरीके से इलेक्ट्रॉन को यहीं रोक देना है, इलेक्ट्रॉन एनोड तक नहीं पहुंचना चाहिए। अगर वो एनोड तक नहीं पहुंचेगा तो करंट उतना प्रोड्यूस नहीं होगा और इस तरीके से हम फोटो करंट को कंट्रोल कर सकते हैं। तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, ये जो मेरा सेटअप था इसके अंदर पोलैरिटी को रिवर्स करना पड़ेगा। ये तुम्हारी मेटालिक प्लेट है, ठीक है, और यहाँ पे light of suitable frequency strike हो रही है, इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हो रहा है। ये आपका कैथोड था, ये आपका एनोड था। पहले नेगेटिव टर्मिनल कनेक्टेड था, अब आपको यहाँ पर पॉजिटिव टर्मिनल कनेक्ट करना होगा और पोलैरिटी को रिवर्स कर दिया। आपने क्या किया, पोलैरिटी को रिवर्स कर दिया। रिवर्स पोलैरिटी करने का मतलब अब मैं पोटेंशियल अप्लाई करूंगी। अब मैं क्या दूंगी बेटा, वोल्टेज दूंगी मैं सामने से, इतना वोल्टेज दूंगी कि ये जो इलेक्ट्रॉन है ये एनोड तक नहीं पहुंच पाए। So what is stopping potential? It is the it is the minimum potential, it is the minimum potential that can be applied, that can be applied to stop the flow of electron, to stop the flow of electron from cathode to anode, है ना। इलेक्ट्रॉन को कैथोड से एनोड तक पहुंचने के लिए, रोकने के लिए मुझे जितने पोटेंशियल अप्लाई करने की जरूरत है, that is known as stopping potential. अब आपके दिमाग में क्वेश्चन ये आना चाहिए कि कितना होगा वो मिनिमम पोटेंशियल जो हमें अप्लाई करना होगा। देखो बेटा, इलेक्ट्रॉन को चाहे आपको मूव करना हो या फिर इलेक्ट्रॉन की मोशन को स्टॉप करना हो, दोनों ही कंडीशन में आपको किसकी ज़रूरत पड़ती है, इलेक्ट्रिकल वर्क डन की। किसकी ज़रूरत पड़ती है, इलेक्ट्रिकल वर्क डन की। अब ये जो इलेक्ट्रिकल वर्क डन होता है ये किसके इक्वल होता है, electrical work done is equals to charge Charge into potential, charge into potential. Electrical work done किसके इक्वल होता है बच्चों? चार्ज एंड पोटेंशियल के इक्वल होता है। अब मैं किसकी बात कर रही हूँ? मैं तो इलेक्ट्रॉन की बात कर रही हूँ। तो ये जो मेरा इलेक्ट्रिकल वर्क डन होगा, चार्ज ऑफ वन इलेक्ट्रॉन, तो मैं ई ले लेती हूँ इनटू वी नॉट. ये हो गया आपका इलेक्ट्रिकल वर्क डन। ये वो काम है जो ये रिवर्स पोलैरिटी वाला वोल्टेज सप्लाई करेगा ताकि इलेक्ट्रॉन कैथोड से एनोड तक नहीं पहुंच पाए, ठीक है। अब ये ईवी ईवी नॉट कितना रिक्वायर्ड होगा, आपको कितनी ज़रूरत होगी कि इलेक्ट्रॉन वहां तक नहीं पहुंचे। तो देखो बेटा, यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हुआ था उसकी खुद की एक काइनेटिक एनर्जी थी, ठीक है, उसकी एक मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी थी। अगर हम काइनेटिक एनर्जी के इक्विवेलेंट पोटेंशियल अप्लाई कर दें या काइनेटिक एनर्जी के इक्विवेलेंट इलेक्ट्रिकल वर्क डन कर दें, तो वो इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ तक नहीं ट्रैवल कर पाएगा, क्योंकि वो तो अपनी काइनेटिक एनर्जी की वजह से ट्रैवल कर रहा है। अगर उसे पीछे से देखो, वो ऐसे आगे भागना चाह रहा है, बट पीछे से भी, पीछे से उतना ही फोर्स अगर अप्लाई कर रहा है तो इलेक्ट्रॉन आगे बढ़ ही नहीं पाएगा ना। इमेजिन करो कि ये इलेक्ट्रॉन है आपका, इसके पास काइनेटिक एनर्जी है थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट की। अगर मैंने उतना ही पोटेंशियल पीछे से अप्लाई कर दिया तो क्या वो मूव कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। यानी कि, यानी कि जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी होती है, maximum kinetic energy is always equal to electrical work done, यानी कि आपका स्टॉपिंग पोटेंशियल। तो आप इसे ऐसे डिनोट कर सकते हो कि काइनेटिक एनर्जी की जगह आप ईवी नॉट मेंशन कर सकते हो। तो अब मेरा नया फॉर्मूला क्या होगा, देखिए ध्यान से, मैं यहाँ पे लिख रही हूँ। मेरा नया फॉर्मूला होगा incident light, E incident, okay, तभी मैं सोचूं ये लिख क्यों नहीं रहा है, ठीक है। तो ये आपका इंसिडेंट एनर्जी था, light of a suitable frequency striking on the metal surface. Work function आपने एज इट इज प्रोवाइड किया ताकि इलेक्ट्रॉन मेटालिक सरफेस से बाहर निकले और उसके बाद वो मूव ना करे, इसीलिए हम काइनेटिक एनर्जी की जगह रिवर्स पोलैरिटी के थ्रू एक वोल्टेज यानी इलेक्ट्रिकल वर्क डन सप्लाई करेंगे ताकि इलेक्ट्रॉन का मोशन वहीं पे स्टॉप हो जाए। तो इसको मैं लिख सकती हूँ एच न्यू, इसको लिख सकती हूँ H nu naught plus E V naught, ठीक है। Further I can rewrite this whole equation as E V naught, E V naught उसी तरफ रहने देती हूँ, यहाँ पे लिखते हैं E V naught is equals to H nu minus H nu naught. तो मैं यहाँ पर ले लेती हूँ बच्चों, है ना, मैं यहाँ पर ले लेती हूँ we not, तो H nu upon E minus H nu naught upon E, ये फॉर्मूला हो गया आपको पोटेंशियल निकालना हो तो, ठीक है। अब इसको अगर मुझे ग्राफ पे रिप्रेजेंट करना है तो मैं कैसे करूँगी, ध्यान से देखिएगा। तो y is equals to m x minus c, फिर से y is equals to m x minus c। अब इसका ग्राफ प्लॉट करते हैं, ये देखिए ध्यान से, ठीक है। वाई एक्सिस पे आपका स्टॉपिंग पोटेंशियल है, ठीक है। एक्स एक्सिस पे फ्रीक्वेंसी ले लेते हैं, एक्स एक्सिस पे आपका फ्रीक्वेंसी है, तो पोटेंशियल और आपकी frequency X and Y axis पे आपने प्लॉट की, और आपका जो स्लोप है वो एच बाई ई के इक्वल होगा यहाँ पर, और जो आपका इंटरसेप्ट है बेटा, सी इज योर इंटरसेप्ट, वो नेगेटिव इंटरसेप्ट है, तो नेगेटिव इंटरसेप्ट है यानी मुझे नीचे से शुरू करना पड़ेगा और फिर यहाँ से ऐसे स्ट्रेट लाइन मिलेगी, और इसका जो स्लोप होगा that slope will be equals to H upon E, ठीक है, समझ पा रहे हो? स्लोप एच ई के इक्वल होगा, यानी कि ये जो फ्रीक्वेंसी है it is directly proportional to stopping potential. जो भी इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी है that is directly proportional to stopping potential and slope is equals to H by E. अगर यही चीज़ आपने पहले देखी, एक और ग्राफ हमने स्टडी किया था काइनेटिक एनर्जी वर्सेस फ्रीक्वेंसी की, तो यहाँ पे slope is equals to H. अगर आपको एग्जाम में आ गया कि स्टॉपिंग पोटेंशियल और स्टॉपिंग पोटेंशियल और ये काइनेटिक एनर्जी के ग्राफ का जो स्लोप है उसका रेशियो निकालो, तो इसका slope is equals to H और इसका slope is equals to H E, ठीक है। तो दोनों के स्लोप को अगर आप रेशियो में निकालेंगे तो that will be equal to E, H H cancel हो जाएगा, समझ पा रहे हो, ठीक है। तो ये मैक्स टू मैक्स इस तरीके का आपको क्वेश्चन थोड़ा बहुत डाइवर्ट करके पूछ सकता है, इससे ज़्यादा इस चैप्टर में या इस पर्टिकुलर टॉपिक में और कोई तरह का क्वेश्चन नहीं बनता है बच्चों, ठीक है। अब इस पे किस तरीके से क्वेश्चन आ सकता है, यूजुअली ना सारी वैल्यूज आपको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में ही दी होती है, तो एक क्वेश्चन करते हैं। मान लीजिए आपके पास लाइट है, लाइट की वेवलेंथ है सपोज फोर फिफ्टी नैनोमीटर, ठीक है, लाइट की वेवलेंथ है फोर फिफ्टी नैनोमीटर और वर्क फंक्शन दिया है आपको थ्री पॉइंट ज़ीरो इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। अब आपको निकालना है स्टॉपिंग पोटेंशियल। आपको क्वेश्चन पूछा है कि इस मेटालिक सरफेस का स्टॉपिंग पोटेंशियल निकालिए, तो आप कैसे निकालेंगे, तीन वैल्यूज दे रखी है। तो आपको पता है E E V is equals to E V naught, एक मिनट, इस ऐसा लिखने से अच्छा मैं डायरेक्ट पूरा पूरा लिख दूं पहले आप, यस ये लैम्डा है तो इससे इंसिडेंट एनर्जी निकाल लीजिए, E incident is equals to H C upon lambda. मैंने आपको ट्रिक सिखाई थी जब नैनोमीटर में हो और इलेक्ट्रॉन वोल्ट में निकालना हो तो आप यूज़ कर सकते हैं one two four zero upon lambda, one two four zero upon four fifty, ठीक है। ये आ गई आपकी एनर्जी इलेक्ट्रॉन वोल्ट के अंदर, समझ रहे हो, ठीक है। तो इसको आप कैलकुलेट करोगे तो ये अप्रॉक्सीमेटली 2.75 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के आसपास होगा। अब थ्रेशोल्ड भी आपको दे रखा है तो आपको अच्छे से पता है incident energy is equals to threshold plus stopping potential. जहां पर भी काइनेटिक एनर्जी होती है वहां पर simply stopping potential, where E is the charge of electron, सब ईवी में लेना है। तो ये ई आई दे दिया आपको 2.75 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, फाइव की वैल्यू दे दी three electron volt plus E V naught. अब इसमें क्या होगा, अगर इस तरीके से वैल्यू लेंगे तो इलेक्ट्रॉन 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 का चार्ज कट जाएगा। वोल्टेज को वोल्टेज से सब्ट्रैक्ट कर लीजिए, तो आपके पास थोड़ी सी वैल्यू मैंने रैंडमली रखी है, कोई दिक्कत नहीं है, ये तो photoelectric effect होगा ही नहीं होगा, ठीक है। तो आप इसको 400 नैनोमीटर कर लीजिए, ये वैल्यू कुछ आएगी आपके पास 3.1 के आसपास आएगी, ठीक है। वैल्यूज़ थोड़ी सी चेंज की है मैंने, 3.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। अब यहाँ पर ले लीजिए 3.1, 3, 3.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। अब इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 3.1 minus 3, that will give you the voltage and that stopping potential is equals to 0.1 volt. खत्म। इस तरीके से आप इस तरीके के क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। तो बहुत आसान है, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन सब ईवी में लोगे तो इलेक्ट्रॉन के चार्जेस कट जाएंगे, तो आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। You can solve it in fraction of second अगर आप इसने आपने ऑलरेडी इस तरीके के क्वेश्चन सॉल्व किए हैं तो, अगर नहीं किए हैं तो, तो फिर आपकी लग जाएगी, ठीक है। तो ओवरऑल ये सारी बातें हो गई, यानी इन शॉर्ट देखो photoelectric effect में हमने कुछ बातें सीखी, वो ये देखी कि kinetic energy and stopping potential, kinetic energy and stopping potential both depends on the both depends on the frequency of incident light. Incident light की फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है, करेक्ट है ना। हमने उसके ग्राफ भी देखे किस तरीके से ये वैरी करता है, स्टॉपिंग पोटेंशियल इंसिडेंट फ्रीक्वेंसी के साथ किस तरीके से वैरी करता है, और उसके बाद ये वाला भी ग्राफ देखा काइनेटिक एनर्जी फ्रीक्वेंसी के साथ किस तरीके से वैरी करता है। तो दोनों वैरी करते हैं, but kinetic energy and stopping potential both are independent of independent of intensity of light, intensity of light, light की इंटेंसिटी पे बिल्कुल भी डिपेंड नहीं करते हैं। ये कैसे बोल सकते हो, फिर से समझो एक मस्त केस बेटा, ये मेटालिक प्लेट है, ठीक है, समझना ज़रा ध्यान से। इस मेटालिक प्लेट पे मान लीजिए पहले एक लोअर इंटेंसिटी की लाइट फॉल कर रही है, लो इंटेंसिटी वाली, ठीक है। वो लो इंटेंसिटी ने मान लीजिए एक इलेक्ट्रॉन निकाला जिसका काइनेटिक एनर्जी था 5 ईवी, ठीक है। अब हाई इंटेंसिटी की लाइट फॉल कर रही है, यानी आपने बेसिकली लाइट की ब्राइटनेस बना बढ़ा दी, या फिर आप ऐसे बोल लो कि इंटेंसिटी क्या होती है, सिंपल लैंग्वेज में समझते हैं, हल्की रफ्तार में बारिश हो रही है और फिर एकदम तेज़ रफ्तार में बारिश हो रही है, तो तेज़ रफ्तार वाली क्या हो गई, हाई इंटेंसिटी, और कम रफ्तार वाली लो इंटेंसिटी। यानी जब भी हाई इंटेंसिटी होगा नंबर ऑफ फोटोन्स बढ़ जा रहा है, पर क्या नंबर ऑफ फोटोन्स बढ़ने से जो इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हो रहा है क्या उसकी काइनेटिक एनर्जी चेंज हो रही है? नहीं, अभी भी वो फाइव ईवी का निकल रहा है, अभी भी वो फाइव ईवी का ही निकल रहा है। इन शॉर्ट मुझे ये समझ आया कि नंबर ऑफ फोटोन्स आप कितना भी बढ़ा दो, आपके इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी नहीं बढ़ती है, यानी काइनेटिक एनर्जी लाइट की इंटेंसिटी पे बिल्कुल भी डिपेंड नहीं करती। और क्योंकि potential, stopping potential kinetic energy के इक्वल होता है, इसीलिए वो भी लाइट की इंटेंसिटी पे बिल्कुल भी डिपेंड नहीं करता है। I hope that is clear to you. ठीक है बेटा, अब आप मुझे पूछोगे कि मैम बहुत मज़ा आया ये कॉन्सेप्ट समझ के, लेकिन हमें ये तक समझ अभी तक नहीं आया कि आपने इलेक्ट्रॉन तो निकाले, बट इलेक्ट्रॉन से अगर क्वेश्चन आया कि कितना करंट प्रोड्यूस हुआ, एक इलेक्ट्रॉन निकला है तो उससे करंट कितना प्रोड्यूस हुआ, अगर ये किसी ने पूछ लिया तो मैं ये कैसे आंसर करूँगा। बड़ा ही सिंपल है बेटा। तो आपका जो करंट होता है I is equals to Q by T होता है, ठीक है, ये आपने सीखा होगा, current is equals to charge carried per unit time, ठीक है, and charge Q is equals to N E होता है, तो N E by T. N stands for number of photons, कितने फोटॉन स्ट्राइक हुए या कितने इलेक्ट्रॉन्स इजेक्ट हुए, divide by time. And N by T क्या है, rate of, rate of incidence of photon, rate of incidence of photon. जहाँ पे भी टाइम इन्वॉल्व हो जाए वो क्या देता है आपको, रेट, ठीक है। तो आप करंट निकाल सकते हैं, अगर आपके पास एन की वैल्यू है, ई की वैल्यू है और टाइम दिया है तो आप आराम से फोटो करंट निकाल सकते हैं। दैट्स इट बच्चों, तो ये फॉर्मूला हो गया आपके फोटो करंट का, समझ गए है ना। तो बच्चों आपको अब मेक श्योर करना है कि photoelectric effect से रिलेटेड हर तरह के क्वेश्चन आप सॉल्व करें, चाहे वो stopping potential related calculation based questions हों या फिर इसके ग्राफ बेस्ड क्वेश्चंस हों, या फिर आपको कहीं पे भी काइनेटिक एनर्जी निकालने को बोला है, उससे एसोसिएटेड वेलोसिटी निकालने को बोला है, या फिर थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, थ्रेशोल्ड वेवलेंथ निकालने को बोला है। तो इस तरीके के क्वेश्चन आप टॉपिक वाइज सॉल्व करना शुरू कर दीजिए, ठीक है। अब आ जाते हैं नेक्स्ट सेगमेंट पे, यानी कि हमारी दूसरी property, and we are going to talk about black body radiation. हालांकि ब्लैक बॉडी रेडिएशन को लेकर ऐसा कोई हुआ बहुत बड़ा टॉपिक हमारी एनसीईआरटी में नहीं दिया है, it's just a basic introduction. ज़्यादा डिटेल में इसके बारे में आप हायर स्टैंडर्ड्स में पढ़ेंगे। तो क्या होती है बेटा एक परफेक्टली ब्लैक बॉडी, समझते हैं। एक परफेक्ट ब्लैक बॉडी वो होती है उसके ऊपर किसी भी तरह का रेडिएशन स्ट्राइक कर रहा हो वो उसको एब्जॉर्ब कर लेती है, और जितना भी उसके पास एब्जॉर्ब्ड वेवलेंथ है वो सारे एमिट भी कर देती है। यानी एक परफेक्ट ब्लैक बॉडी वो हुई जो हर तरह की रेडिएशंस को एब्जॉर्ब कर लेती है और जितना एब्जॉर्ब किया है हंड्रेड परसेंट एमिट भी कर देती है।
एक परफेक्ट ब्लैक बॉडी वो होती है जो 100% रेडिएशन को एब्जॉर्ब या एमिट कर सके, that body is known as black body. और जो वो रेडिएशन एमिट करती है उसे कहा जाता है ब्लैक बॉडी रेडिएशन। ठीक है बेटा, तो एक परफेक्ट ब्लैक बॉडी होना तो ऑलमोस्ट नियर टू इम्पॉसिबल है। परफेक्ट, परफेक्ट ब्लैक बॉडी जैसा कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं होता। लेकिन हाँ, आप अपनी ब्लैक बॉडी बना सकते हैं। कैसे? तो आप एक क्यूब ले लीजिए, ये वाला एग्जाम्पल एनसीईआरटी में भी दिया है। एक ब्लैक कलर का बॉक्स ले लीजिए इस तरीके से। इस ब्लैक कलर के बॉक्स में एक छोटा सा होल कर दीजिए और यहाँ से लाइट को पास करिए। अगर लाइट की एक भी वेव अंदर घुस जाती है तो वो लगातार क्यूब के वॉल्स पर स्ट्राइक ही करती रह जाएगी। बाहर निकलने के चांसेस तो इसके बहुत ही ज़्यादा कम है, किसी भी हाल में वो बाहर नहीं निकल पाएगी। वो मल्टीपल टाइम बच्चों, वो मल्टीपल टाइम ये जो क्यूब है उसकी वॉल से लगातार टकरा रही है और टकराते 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 at the end of the day what will happen, उसकी सारी एनर्जी लॉस्ट हो जाएगी और वो पूरी तरह से उस क्यूब या उस बॉक्स के अंदर एब्जॉर्ब हो जाएगी। यानी कि क्या हुआ, when a light of suit, जो भी लाइट उस बॉक्स के अंदर घुसी वो पूरी तरह से उस बॉडी ने एब्जॉर्ब कर ली और इसी तरह की बॉडी को हम कहते हैं ब्लैक बॉडी। इसी तरीके से आप सन का एग्जाम्पल ले लीजिए। सन भी क्या करता है बेटा, जो भी रेडिएशन होती है वो पूरी तरह से एमिट करता है, तो that is also considered as a black body. 100% Black body जैसा कोई इमेजिनेशन का कॉन्सेप्ट नहीं है, बट यहाँ पर एक छोटी सी बात है जिसपे से हल्के फुल्के क्वेश्चंस बन सकते हैं। एंड what is that? पूरा ब्लैक बॉडी रेडिएशन इस बात पे डिपेंड करता है कि जो लाइट की वेवलेंथ है वो टेम्परेचर डिपेंडेंट होती है। लाइट की वेवलेंथ कैसी होती है बच्चों? Temperature dependent. तो हमारे पास एक वीन साइंटिस्ट थे, उन्होंने वीन डिस्प्लेसमेंट ग्राफ दिया था और इस वीन डिस्प्लेसमेंट ग्राफ के अंदर आप क्या देखेंगे, आइए समझते हैं। According to Wien displacement graph, lambda m into temperature is constant. कहने का मतलब ये है कि जिसकी वेवलेंथ हाई है, हाई वेवलेंथ कब ऑब्टेन होता है? लोअर टेम्परेचर पे, और जब टेम्परेचर ज़्यादा हो तो शॉर्टर वेवलेंथ की लाइट ऑब्टेन होती है। यानी wavelength and temperature has inverse relation. इस चीज़ को प्रूव कर सकते हो कैसे? तो यार एक रॉड ले लो, आयरन की रॉड ले लो या आयरन का क्यूब ले लो, कुछ भी ले लो, ग्रे कलर का होता है इनिशियली, ठीक है। फिर आपको क्या करना है, उसको हीट करना स्टार्ट करना है। जब आप उसे हीट करना स्टार्ट करोगे तो मतलब कि आप टेम्परेचर बढ़ा रहे हो, टेम्परेचर बढ़ा रहे हो तो पहले वो कौन से कलर में कन्वर्ट होगा? पहले वो इनिशियली रेड कलर का होता है, ठीक है, रेड हॉट हो जाता है। फर्दर उसको हीट करते हो तो वाइट कलर का हो जाता है, ठीक है। और फर्दर हीट करते हो तो बेसिकली हो क्या रहा है, जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ रहा है wavelength of light emitted by that iron rod is changing, ठीक है। और इस फिनोमिना को स्टडी किया गया, इस फिनोमिना को इस ग्राफ से स्टडी किया गया। ये ग्राफ आपकी एनसीईआरटी में भी दे रखा है, ज़रा ध्यान से ऑब्जर्व करेगा। वीन डिस्प्लेसमेंट ग्राफ के बारे में बताने जा रही हूँ। तो इस ग्राफ के अंदर बच्चों इस तरीके से इंटेंसिटी वर्सेस वेवलेंथ और आइसोथर्म बनाया गया। तो पहले ग्राफ इस तरीके से बना, ठीक है, फिर धीरे धीरे ग्राफ इस साइड पे शिफ्ट होने लगा, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से ग्राफ बना। अब ये देखिए, ये T1 temperature है, T2 temperature, T3 temperature and T4 temperature. अगर मैं इसके पीक को इमेजिन करूँ, इसका ये पीक, इसका ये पीक, इसका ये पीक, इसका ये पीक, तो ये कुछ इस तरीके से ग्राफ देगा, इस तरीके से जा रहा था। यानी आप जैसे जैसे टेम्परेचर को चेंज करते हो इस ग्राफ के अंदर, आप एक डिस्प्लेसमेंट ऑब्जर्व करते हो और वो डिस्प्लेसमेंट ये इंडिकेट करता है कि भाई जो आपका टेम्परेचर है वो वेवलेंथ ऑफ लाइट के साथ चेंज होता रहता है। तो कुछ नहीं करना है इसके अंदर, ऑर्डर अरेंज करने को आता है, दैट्स इट. तो एक बार ये आईआईटी के पेपर में एक्चुअली ये चीज़ आ गई है और जो वहाँ पर आ गई है देर आर चांसेस कि इस तरीके के क्वेश्चन आपके नीट के अंदर रिपीट हो जाएं। तो आपको बस ये याद रखना है order T four temperature is greater than T three which is greater than T two and which is greater than T one, and then that final formula that is T M into wavelength into temperature is equals to constant. इससे ज़्यादा यहाँ से कुछ भी नहीं आता और ब्लैक बॉडी रेडिएशन को इतने ज़्यादा डिटेल में हमें पढ़ना भी नहीं है। तो that's it about the particle nature. जो थर्ड सेगमेंट है वो है हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम, और हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम हम कवर करेंगे once we have the introduction about Niels Bohr का मॉडल। तो नील बोर का मॉडल जैसे है, जैसे ही हम स्टडी करेंगे और उनके पॉस्टुलेट जैसे जैसे स्टडी करेंगे वैसे वैसे उस चीज़ में आपको मज़ा आने लगेगा। आज के लिए हमने ये समझ लिया कि यार पार्टिकल नेचर जब आप बात करते हो, पार्टिकल नेचर जब आप बात करते हो तो हमने देख लिया कि किस तरीके से एक particle at a time strike करके एक इलेक्ट्रॉन इजेक्ट करता है और वो एक इलेक्ट्रॉन जो इजेक्टेड होता है वो किस तरीके से तरीके से मूव करता है photoelectric effect में, और उसकी बहुत सारे पॉइंट्स हमने अच्छे से समझे, जाने, किस तरीके से इनके कैलकुलेशंस करने हैं, इंटेंसिटी डिपेंडेंट कैसे है, करंट डिपेंडेंट कैसे है बच्चों। सो ऑल इन ऑल हमने पार्टिकल नेचर से रिलेटेड जो प्रॉपर्टीज थी उनको कवर की।
अगले सेशन में हम नील बोर का मॉडल डिस्कस करेंगे और उसके बाद हम मूव करेंगे हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की तरफ, और वहाँ पर हम बात करेंगे कि कैसे हम उसकी energy, frequency, velocity, time period, ये सारी चीज़ें कैलकुलेट कर सकते हैं। डेल्टा ई यानी ट्रांजिशन, लाइमन बामर, लाइमन बामर पाशन, ये सारी चीज़ें हम और अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे अगले सेशन में। I hope you people have enjoyed the session. बच्चा लोग photoelectric effect पे जितना हो सके उतने क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए, एनसीईआरटी के टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए, एनसीईआरटी के इनटेक्स्ट और एक्सरसाइज स्पेशली उसको अच्छे से गो थ्रू करिए। और उसके बाद जितने भी पीवाईक्यूज आपको मिले इस टॉपिक पे, किस किस टॉपिक पे मिल सकते हैं, स्टॉप, स्टॉपिंग पोटेंशियल रिलेटेड आपको मिल सकता है कैलकुलेशन के लिए, काइनेटिक एनर्जी का इंसिडेंट लाइट से रिलेशन को एक ग्राफ पूछ सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा आपको यहाँ ये देखिए इस तरीके से ग्राफ में स्लोप रिलेटेड क्वेश्चन हो सकता है, या फिर आपको क्वेश्चन हो सकता है इस तरीके का कि भाई photoelectric effect होगा कि नहीं होगा। तो उसके लिए तीन केसेस मैंने आपको ऑलरेडी बताए हैं। इंटेंसिटी ऑफ लाइट क्या होती है और इंटेंसिटी से क्या चीज़ अफेक्ट होती है। इंटेंसिटी डिटरमाइंस, इंटेंसिटी क्या बताता है बेटा, नंबर, इंटेंसिटी इंक्रीज करने पर number of electrons ejected increase होता है, ठीक है। तो इंटेंसिटी अगर आप बढ़ाते हो तो number of electrons ejected increase होता है, और इलेक्ट्रॉन अगर इंक्रीज होगा तो क्या इंक्रीज होगा, फोटो करंट, है ना, करंट बढ़ता है, आई बढ़ेगा आपका। तो इंटेंसिटी बढ़ाने पर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इजेक्टेड बढ़ता है और करंट बढ़ता है। और इनिशियल इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी बढ़ाने पर क्या बढ़ता है बच्चों, इनिशियल फ्रीक्वेंसी बढ़ाने पर आपकी काइनेटिक एनर्जी और स्टॉपिंग पोटेंशियल बढ़ता है। तो ये पॉइंट्स अच्छे से आपको ध्यान रखने हैं और इन फॉर्मूलाज से रिलेटेड आपके न्यूमेरिकल्स हो सकते हैं। ये जो दो फॉर्मूलाज हैं तो इनको भी अच्छे से ध्यान रखिए। और ये नोट्स बेटर ये होगा कि आप टीचर के नोट्स को फॉलो करें और उसके साथ साथ अपने खुद के नोट्स बनाएं, that will really help you a lot. So आपका टारगेट है आप ढेर सारे एमसीक्यू सॉल्व करेंगे, एटलीस्ट कोशिश करिए इस टॉपिक से रिलेटेड आप 25 टू 30 एमसीक्यू सॉल्व कर लें, including the NCERT in text and exercise questions, और आपको डेफिनेटली मिल जाएंगे। तो टॉपिक वाइज अगर चीज़ें कवर करोगे तो आपके लिए भी आसान होगा। चलिए बच्चों, so on that positive note I would love to wind up today's session. और इसी तरीके से अगर आपको लग रहा है आपको मज़ा आ रहा है, इसी तरीके से आपको हमारे साथ पढ़ना है, तो आप जो हमारा पेड बैच है बेटा, है ना, प्रहार Batch, वो क्लास 24 एप्लीकेशन पर प्रहार Batch 1 जून से स्टार्ट हो रहा है। तो मेक श्योर करिए कि अगर आपको ऐसा लग रहा है कि यार मुझे मैम से समझ आ रहा है, कॉन्सेप्ट समझ आ रहा है, क्लियर हो रहा है, मुझे इनके साथ क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है, एमसीक्यू सॉल्व करना है और गाइडेंस की ज़रूरत है, क्वेश्चन सॉल्व करते हुए गाइडेंस की ज़रूरत है, और मुझे डाउट्स पूछने की ज़रूरत है, अगर ऐसी नीड आपको एक बार भी फील होती है तो trust me this course is worth it for you people. और इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया होगा। मैं बात कर रही हूँ प्रहार Batch की। ये प्रहार Batch हमारा पेड बैच है बेटा, जो क्लास 24 पर फर्स्ट जून से स्टार्ट हो रहा है। और जिन बच्चों को भी ऐसा लग रहा है कि नहीं यार हमें तो मज़ा आ रहा है, समझ आ रहा है, केमिस्ट्री से प्यार हो रहा है, सारी चीज़ें इतनी क्लैरिटी के साथ समझ आ रही हैं कि we can go ahead for more solving such questions, ma'am के साथ इंटरेक्ट करके अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं, तो येस बेटा यू आर वेलकम. ये कोर्स पूरी तरीके से ऐसे ही डिज़ाइन किया गया है और हर कॉन्सेप्ट जो मैं आपको यहाँ दे रही हूँ उससे रिलेटेड बहुत बेहतरीन तरीके के क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस कराए जाएंगे और आपका कॉन्फिडेंस इतना बूस्ट होगा, आप खुद बैठ के सारे एमसीक्यूज और सारे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। तो अगर आपको ऐसी नीड फील होती है तो मेक श्योर करिए कि इस हिस, इसका हिस्सा बन जाएं। फर्स्ट जून से बैचेस स्टार्ट होंगी, लेट ज्वाइन करने का कोई मतलब नहीं है। You are always welcome out over there and we would love to interact and go ahead. यहाँ पर भी जितने भी बच्चे हैं उनसे मैं कोशिश करूँगी कि उनके साथ इंटरैक्शन बना रहे और ये तभी पॉसिबल है जब आप अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स कमेंट सेक्शन में लिखेंगे, then I will get to know कि ओके ही और she is my student जो लगातार मुझे फॉलो कर रहा है सीरीज़ के थ्रू। तो मेक श्योर करिए बच्चों कि आप नीचे कमेंट करें, इस फैमिली का हिस्सा ज़रूर बने, सब्सक्राइब ज़रूर करें, प्यार का बटन ज़रूर दबाएं और इसी के साथ आ, अब आपसे विदा लेते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में। Till then take care, love you all, bye bye.